तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का, वेलकम गाइस। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं JHARKHAND FINANCIAL SERVICE यानी कि झारखंड वित्त सेवा जो परीक्षा ली गई है जेपीएससी के द्वारा कंडक्ट कराती है। 2010 में कराई गई थी यह, अक्टूबर महीने में, अक्टूबर 2010 में। तो उसी का पेपर का पार्ट टू लेके आए हैं हम। पार्ट वन इससे पहले कर चुके थे, पार्ट टू लेके आए हैं आज। और पार्ट टू में देखिए किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले तो आपको थ्री, अ, तीन घंटे समय दिए जाते हैं, पूरे के पूरे तीन घंटे, बहुत ज़्यादा समय, तीन घंटे। पूर्णांक 200 मार्क्स के होते हैं और क्वेश्चन की संख्या होती है 100। कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक। और ये जो पेपर का EXAM हुआ है आपका, ये ऑफलाइन हुआ था। जेपीएससी अभी तक सभी एग्जामों को लगभग ऑफलाइन ही कंडक्ट करवाती है। जेपीएससी का मतलब होता है झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक ना। तो ये ओएमआर में आंसर हुआ था। अब देखते हैं पार्ट टू में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो पार्ट वन इससे पहले हम लोग कर चुके थे और ये हमारा पार्ट टू है। पार्ट टू में देखिए दोस्तों, ये जो EXAM होता है ग्रेजुएशन लेवल का होता है और समझ रहे हैं ग्रेजुएशन लेवल का EXAM है तो आपकी अच्छी खासी सैलरी होती है। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन आता है कि यदि कोई विवाहित, यदि कोई विवाहित पदाधिकारी पाता है कि एक व्यवसायी ने बिक्री या खरीद का कोई विवरणी छुपाया है तो उसे जैवेट एक्ट के अनुसार अर्थदंड भुगतान का निर्देश देगा। तो ऑप्शन ए होगा छुपाई राशि पर निर्धारित कर के तीन गुण राशि के बराबर। ऑप्शन बी है छुपाई राशि पर निर्धारित कर, कर मतलब टैक्स के बराबर राशि। ऑप्शन सी है छुपाई गई राशि पर निर्धारित टैक्स के दो गुने राशि के बराबर या निर्धारित कर की राशि पर पाँच परसेंट दर की दर से। तो ये अगर आप पढ़ें तो जवाब दे सकते हैं, नहीं तो नहीं दे सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि जैवेट एक्ट 2005 की किस राशि में कर के समाहित कारण का प्रावधान है। तो ऑप्शन दे सकते हैं पचास, पचपन, अंठावन या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है आपका जैवेट एक्ट 2005 के किस धारा के तहत अधिकारियों को मालों के परिवहन हेतु प्रावधानों के उल्लंघन पर अधिरोपण की शक्ति प्रदत्त है। आपको बताना है सत्तर होगा, इकहत्तर होगा, बहत्तर होगा या तिहत्तर होगा। नेक्स्ट है आपका जैवेट नियमावली 2006 में निबंध प्रमाण पत्र के रद्दीकरण हेतु आवेदन देने की समय सीमा क्या है? एक सप्ताह, पंद्रह दिन, कोई समय सीमा नहीं है या तीस दिनों के अंदर। नेक्स्ट है आपका जैवेट नियमावली 2006 में संशोधन या व्यवसाय स्थल के एक स्थान से दूसरे स्थान पर दर्ज कराने हेतु किन प्रपत्रों की आवश्यकता होती है? ऑप्शन देख सकते हैं जैवेट एक सौ छः, जैवेट एक सौ सात या जैवेट एक सौ छः, एक सौ दस या जैवेट एक सौ छः और एक सौ नौ या इनमें से कोई नहीं।
नेक्स्ट है आपका सिक्स नंबर क्वेश्चन, जैवेट नियमावली के नियम का जिक्र करें जिसमें राशि का वसूली स्थगित किया जा सकती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं छियालीस होगा, अड़तालीस होगा या उनचास होगा, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है आपका जैवेट नियमावली 2006 के तहत अंतिम कर वापसी हेतु कौन सा प्रपत्र प्रयुक्त होता है? जैवेट 205, जैवेट 204, जैवेट 207 या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है आपका जैवेट नियमावली 2006 के तहत मांग पत्र निर्गत करने हेतु कौन सा प्रपत्र जैवेट एक्ट की धारा 46 को छोड़कर प्रयुक्त होता है? जैवेट 300, जैवेट 301, जैवेट 302 और इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है आपका जैवेट एक्ट 2005। तो जैवेट एक्ट से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन पूछे हैं। यहाँ तक हो गया हमारा टेन, टोटल 100 क्वेश्चन है इसमें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख सकते हैं, जैवेट एक्ट से ही पूरे के पूरे क्वेश्चन भरे पड़े हैं। उसके बाद टोटल आपके 100 क्वेश्चन है। अगर आपको इसका EXAM 22 में नहीं तो 23 में नहीं तो 24 में 25 में EXAM आएगा, फिर से इसका EXAM वैकेंसी आएगी और आपको EXAM देना पड़ेगा। तब क्या करना है आपको, अगर आपको देखना है इसका पेपर तो आपको कुछ नहीं, देखिए यहाँ पे परसेंटेज और अनुपात, रेशियो, साझेदारी, इन सभी से पूरे क्वेश्चन आते हैं। तो मैथ से पूरा का ही दोनों पेपर लगभग मैथ्स के क्वेश्चन भरे पड़े हैं, तो उसे पढ़ना है अच्छे से, जिसका भी इस पोस्ट के लिए EXAM हो। तो अगर आपको ये पेपर पूरा का पूरा देखना है तो आप जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक ना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। पढ़िए, बेस्ट ऑफ लक, अपने हक के लिए लड़िए, खुद भी आगे बढ़िए और देश और राज्य को आगे बढ़ाइए। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन है। चलिए मैं एक झलक आपको दिखाई देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए टोटल हंड्रेड क्वेश्चन है आगे हमारे, और नेगेटिव मार्किंग नहीं है, सबसे हंड्रेड का हंड्रेड मार्क्स भी टिक लगा दीजिए आप, एक भी नहीं छोड़िए, ठीक। तो thank you for watching this video, bye bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।